अगर आपके पास पढ़ाई ना करने के सो बहाने है न, तो थोड़ा सा और सोचना, क्योंकि पढ़ाई करने के एक हजार मकसद है, मैं आपको चैलेंज देता हूँ, कि आप मुझे पढ़ाई ना करने के एक लाख बहाने बताओ, मैं आपको सिर्फ एक रीजन बताऊंगा तो get success, पैसा कमाना, माबाब को early retirement देना, नाम कमाना, दूसरों से आगे बढ़ना, ये सब आपके अधिखार हैं जो आपको आपको कोई नहीं बताता, अपने आपको अपने ही अधिखारों से क्यों दूर कर रहे हो, क्यों नहीं पड़ रहे हो, क्या आपका ये अधिखार नह कि आप अपने आपको खुद की नजरों में प्रूफ कर पाओ कि मैं खुद अपना एक बैटर वर्जन तयार कर सकता हूं क्या आपका ये धिकार नहीं है कि आपके पास भी कार हो बंगला हो सारी सुविधा हैं आप अपने माबाब की भुड़ापे में अच्छी तर केर कर सको और केर करने के लिए आपको आज पढ़ाई के प्रतिक केरलेस नहस से बाहर निकलना पड़ेगा आज अगर आप केरफुल बनोगे पढ़ने के लिए तभी सक्सेस्पुल हो पाओगे आज आप घरीब हो आज आपकी बात कोई नहीं मानता आज हर कोई आपका मजाक बनाता है आज आपके साथ कोई नहीं खड़ा रहना चाथा बी अ लिडर अज लिडर सिप कम जब पर नॉलेज आज नॉलेज पर उन किताबों से जो अबी धूल खारी आपके बास दम लगा के पढ़ाई करो चाहे वो कितनी ही impossible लगे चाहे उसमें आपका दिन का पूरा टाइम चला जाए चाहे आज आपको रात भर चक के पढ़ा ही गंडी पढ़े वो जो successful होने वाली feeling है न उससे बढ़िया feeling और कोई नहीं है जब बंदा successful होता है तो उसके भीचे उसकी कई रातों की, कई दिनों की महीनों की, सालों की महनत होती है find out your reason to study क्यों, क्यों पढ़ना है आपको what is the reason मैं बताता हूँ, just get up and see your face in mirror क्या दिखता है आपको अपने चेहरे पे एक loser या एक जिद्धी सुबह उड़ने में जिसको जोर आता है या एक वो जिसके बारे में लोग सुबह उड़ते ही खबरे पढ़ेंगे आज आपको जो नजर आ रहा ना शिशे में वही आप कुछ साल बाद में बनने वाले हो ये चमतकार है, आप जैसा अपने बारे में सोचते हो वैसा बन जाते हो, ये वरदान है इंसान को उपर वालेगा, आप जैसा चाहोगे जैसा सोचोगे, वैसे ही काम करोगे और वैसे ही बन जाओगे, अगर आप सोचोगे कि मैं नहीं पढ़ सकता तो आप नहीं पढ़ सकते वो जो एक रीजन है ना आपका पढ़ने का वो more than sufficient आपको पढ़ाने के लिए रात बर जगाने के लिए आपके सपनों को पाने का अधिकार जो आपके लाओ और कोई नहीं करके दे सकता आपको हमेशा अपने आप से वोलो कि आज आपकी जो situation है वो हमेशा ऐसी नहीं रने वाली अगर आप चाहोगे तो एक दिन आपका नाव नाउस किया जाएगा as a school topper, as a college topper, as a UPSC topper कितना proud होगा उस moment में जब आपके dream job का appointment letter आपके हाथ में होगा आपके successful होने पर वो जो खुशी होगी ना आपको और आपके परिवार को that is unique आपको एक अलग दुनिया दिखाएगी जब आप रात को देर तक पढ़ते हो और जब आपको लगने लगता है कि आप मुझे सो जाना चाहिए तब याद करो कि आज जो पढ़ना था क्या हो complete हो गया rules for success are very simple हर कोई जानता है उनको simple है बट करना easy नहीं है ऐसा लोग कहते हैं इन लोगों की category से अलग सोचना है इन लोगों से आप दूरी बना पाओ या ना बना पाओ आप के ओल वैसा सोचना बंद करो जैसा वो और सोचना है अगर कोई आपको बोलता है कि यार competition का level high हो गया है इट मींस आपको भी अब smart होने की जरूरत है आपको भी अपने आपको update करने की जरूरत है आपको भी अपने आप से ज्यादा मेहनत करवानी है किसी समझदार आदमी ने कहा है कि ग्यान ही एक मातर ऐसी चीज है जिससे पूरी दुनिया बदली जा सकती है अपने आपको वो ग्यान देने के लिए हमेशा पुष्च करते रो जो आपकी किताबों में है जब पूरी दुनिया को ग्यान से बदला जा सकता है तो खुद की जिन्दगी क्या चीज है मुझे याद है जब दिवाली की छुट्टियां पढ़ा करती थी तब बहुत सारा हमवर्क मिलता था ऐसे लगता था कैसे हो का लेकिन करने के बाद लगता था कि यार देको वो गया न आपका पढ़ाई करना तब तक आपको impossible लगता जब तक आप पढ़ नहीं लेते जब आपके marks कम आये किसी exam में तो ऐसे मत कहो कि why am I? Always say that I will again try. Problem तब तक problem नहीं होती जब तक आप उसको problem नहीं समझ लेते. जब भी चीज़े create और hustle करनी पड़ती है बूरी चीज़े अपने आप मिल जाती है और दिमाग को शांत कैसे करोगे? जब आप सुबह एक determination से उठोगे यार आज कुछ भी हो जाए मेरा आज का slave असे उसको मुझे खतम करना है finish करना है आज बस complete करके ही सोना है मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि पढ़ाई करना आसान है मैं यह कह रहा हूँ कि पढ़ाई आपकी जिन्दगी जीने को आसान ना दी है कई student बोलते हैं कि result अच्छा नहीं आता अगर आपके वो result के बारे में ही सोचोगे तो कुछ नहीं बदलने वाला लेकिन अगर आज आप खुद को बदलोगे तो result अपने आप बदल जाएगा कोई बच्पन से intelligent और talented नहीं होता जब कोई focus करके पढ़ता है सुनता है, चीजों को observe करता है और फिर उनको huge करना जानता है तब उसको दुनिया smart बोलती है आपको वही smart बनना है focus होके पढ़ना intelligent होने से ज़्यादा माइने रखता है क्योंकि focus करके पढ़ोगे तो आप अपने आप intelligent बन जाओगे अगर आपका दिल तूटा है तो रोने की बजाए पढ़ाई करके सपने पूरे करो और अपनी जिंदगी को आलिशान धंग से जीओ आज अगर आप रात को जक्कर पढ़नी सकते तो मानलो कल को आप अगर डॉक्टर बन गए तो रात को कैसे emergency डील करोगे योगि आपको तो किताब उठाते नीदा ने लगती है रात को तो आप जगी नहीं सकते अगर आपको अपनी लाइफ की सभी प्रॉब्लम सोल करनी है तो आपको उस माइंड सेट से बाहर निकलना पड़ेगा जिसके अंदर आपने ये प्रॉब्लम क्रियेट करके रखिए और जो प्रॉब्लम है आपकी पढ़ाई ना कर पाने की उस थोट प्रोसेस से बाहर निकलने का टाइम आ गया इस वीडियो को हर एक इंदुस्तानी स्टूडेंट के साथ शेयर करना और खास तोर पर उसके साथ जो बहुत सारी मुश्किलों के बाद भी महनत कर रहा है आगे बढ़ने की कोशिस कर रहा है और एक बाद जो मैं हमेशा बोलता हूँ कि बड़ा सोचो और बड़ा करो देश में अपना नी बलकि दुनिया में देश का नाम करो जैहिंद वंदे मात्र करें कर्ते अिन अपना करें है कि बड़ी नीडियों मात्र झाल झाल जीद फिक्स